नमश्कार मैं हूँ निश्य दूबर आप देखरें रफ्तार मीडिया तो मोर 36 गड़ के स्पेशल बॉलिटेन में आपका स्वागत है रूक करते खबरों की ओर तो अस्टम अंतरास्टी योग दिवस के आसर पर बलात जिला के पावन धरा धाम गंगा मया मंदिर परिस्टर म शामिल हुए वही इतने बड़े आयोजन में जिले के खेल अधिकारी शासन प्रसासन को ठेंगा दिखा कर काल क्रम से नदारत रहे स्वांस चोड़ते हों वापस पहला अधिक दुतिय अधिम फिर से स्वांस खीषते हों दाहिनी ओर गर्दन जोपीड़े आज पूरे देश में अंतराष्टी योग दिवस मनाने जा रहे हैं उस पर पेक्ष में पूरे अमारे च्छत्रिशगार राज्य में भी हर बलाक में हर धर्म इस्तल पे हर मंदिर में आपके परियटन इस्तल में ऐसे जगों कुछ नहांकित करके पूरे च्छत्र के लोगों को भी इस योग दिवस की बधाई दिए है और पूरा प्रदेश को भी मैं बधाई देती हूं कि इस योग जिवन में उतारे और सौस्त रहे खूष रहे शुक्ही रहे तो 21 जो उनको दुनिया भर में अंतराश्टी योग दिवस मनाया जा रहा है भारत ही नहीं बल्कि अमेरिका, कनाजा, ब्रिटेन समेट करीब 170 देशों में आज योग दिवस मनाया गया आठवे अंतराश्टी योग दिवस के मोकी पर कोरवा में थोड़ा हट कर योगा अभ्यास दिखाए दिया दरसल योग शिविर में बुजर्ग महिलाएं भी युवाओं के साथ ताल में ताल मिलाकर योगाशन करती रहे बृद महिलाओं के जजबे को देकर लोगों में और अधिक उत्सा बढ़ गया शिविर में स्कूल और कॉलेज के बिद्यार्थी भी शामिल हुए थे वही अधिकारी क्रमचारी ने भी सब भी के साथ मिलकर योगाशन किया योगाशन के बाद कलेक्टर और महापावर ने कर इस्थानों पर पौधार ओपन भी किया तो बिलाईगर बिदान सबाद छेतर में तुरास्टी योग दिवस्मन आए गया जहां बिलाईगर तहसिलदार ने पूजा अर्चनकर योगाशन के श्रुवाध जरान नगर के अधिकारी क्रमचारी सहीजन प्रतिनीद्यों ने योगाशन किया आज बिलाईगर में ये संदाई घवन है जहां बिलाईगर के सभी अधिकारी करमचारी सासन के निर्देशन साथ अंतराष्टी योगा दिवस के कालिक रंपत पस्तित रहे हैं वेडिया क्रोप भी पस्तित रहे हैं और हमारे प्रसिक्षकों के द्वारा योग प्रसिक्षन दिया गए योगा भ्यास कराए गया सभी लोगों ने बहुत इमानदारी से योगा भ्यास किया है और वे सभी ने स्विकार किया है किसे वे रेग्लार करेंगे अपने घर वालों भी कराएंगे और समाज को भी कराएंगे सबको निशित ही इस योगा भ्यास का स्वास्था एलाब होगा वे स्वास्था रहे हैं तो राजे में अंतराश्ट्री योग दिवस के लिए शास्था ने मुख्यरूप से तीन जगहों को चनांकित किया था जिन में से एक है माता कौशलय की धरा चंद खुरूए जहां आज आठवे विश्य योग दिवस के औसर पर मंदिर प्रांगन में सैक्रो लोगों ने योग किया हर वर्ष अलग-अलग थीम पर अंतराश्ट्री योग दिवस मनाय जाता है इस वर्ष योग और मानावता को लेकर इस बार का आयोजन किया गया था 36 गर प्रतेश में भी योग को लेकर लोग काफी प्रफलित नसराए और अलग-अलग स्थानों में योग करते दिखे जिसमें राइपूर के सुभास स्टेडियम और ग्रास मेमोरियल मैदान सहीद BTI मैदान में भी सैक्रो की संख्या में लोगों ने सुभे से ही पहुँचकर योग के प्रती अपने रूची दिखाई आठवे अंतराष्टी योग दिवस के आउसर पर हमारे अराध्य देव स्रीराम की माता कोशिल्या के पवित्र मंदिर प्रांगन में आज भव्य योग शिविर का आहजन हुआ भारत सरकार के आयुस मंत्रालाय द्वारा जारी प्रोटोकाल के तहत उन्होंने पुरे देश में ऐसे 75 इस्थानों को जो पवरानिक एवं धार्मिक दिख्ष से एतिहासिक इस्थल के रूप में प्रशिद्ध है उन जगों को उन्होंने योग शिविर के लिए चैनित करन को राज सरकारों को निर्देशित किया था उसी तारतम में हमारे प्रदेश के यसस्थी मुख्यमंत्री सुभुपईज बगेल जेन ने उनके निर्देशन में सभी जीलों में प्रदेश के तीन ऐसे इस्थलों का चैन कर वहां पे अंतराष्टी योग दिवस के आउसर पर योग सीवीर का अभ्यास केंद्र का आयजन किया गया मुख्य रूप से राजिस्तरी काईकरम चन्खुरी में माता कौशिल्या मंदिर इस्थित प्रांगन में किया गया जहां लगवक पंद्रा सो लोगों ने इस आउसर पर योगा अभ्यास किया योग और मानोता को लेकर करके ये आयजन योग का किया गया था निश्चित रूप से पुरे प्रदेश में अविशे इस रूप से राजधानी राइपुर में योग को लेकर के जिस प्रकार का उस्था दिखा और देखते ही बनता था ऐसा कोई भी सावनी जगा और ध्यान हमको खाली नहीं तो धमतरे जिले के ग्राम पर खंदा के स्थानी ग्रामिर महिलाओं ने अपनी टोली बनाकर अवैद रेत खनान के खिला मोहीम शेर दी है ग्रामिड महिलाएं अब एकजूट होकर समस्त महिला ग्राम सौंगा विकास खन, मगर लोड और ग्राम पर खंदा विकास खन, कूरुद अंतरगत विकद छे महीने से अवैद रेद खदान से रेद खनन पर अक्रोशित हो गई है महिलाओं का अरोप है कि शिकायद के बावजूद भी खनन कारी ठेकेदारों द्वारा संचालित किया जा रहा है इसमें ठेकेदार और ग्राम विकास, समिती, सरपंच, ग्राम पंचायद की मिली भगत साफ तोर पर दिखाए दे रही है ग्रामेडों द्वारा लगभग 22 लाख रुपे की लेन देन का अरोप भी लगाये गया है ग्रामेडों ने कहाई कि यदि कोई करवाई नहीं होती है तो आने वाले समय में राइपूर में सीम हाउस का घराव करने पहुंचेंगे इस मामले में जिला कलेक्टर एलमानिक करवाई की बात गही है अब भी इस पर कावे की जा दिया है अपन प्रेतिला हमारे अपन पूरा खन के अपन काम में मतलब भी लिए 24 जोरीश ओकर नंबर मिले दी सो मला खदान मिले दी 22 बटा नम लबे हमारे खदान के रेति ग्यारा बटा तेरा तेरा के पूरा रेति लन्ना तक पूरा उमना दोहार के अपन घां से अपन मज़ू चले इस अपन गाह में पईसे जामा करें हमारे आना अवेथ खन के रेति ले गये हैं उसके बारे में आएं कलेटर ता आपके पास निवेदान है कि हमारे जो मौकर चाज करने के लिए बोलें जितना भी रेति है अवेथ खन के लिए उसके लिए अवेथ खन के रेति लेगे ना उकले कुछ करे सरकार पदम उठाए कि हमारे गाहों के जो रेति ही ना वो मला बचाना चाहा है जाथ आपके घ्रामी ना जेक्टिका अथ खाता है मैं एकड़ों की संख्या में ग्रामिड आदिवासी महासभा के कारेकरता और ग्रामिड महिला रैली करते हुए कलेक्टरेट पहुंचे जहां दस सुत्रिय मांगो का ग्यापन प्रशासन को सौपा आपको बता दे कि कल भी बैला डिला में इस्थे MNDC परियोजना किरंदूल का घेराव कर ग्यापन सौपा था इस विशाल रैली में पहली बार बैला जिला पहार के पीछे बसे लोगों ने भी अपनी उपस्तिती दर्श कराई और अपनी मांगों को रखा कई ग्रामिड ऐसे थे जिन्होंने अपने जिला मुख्याले में पह जहां LKG से कॉलेज तक की पढ़ाई का जिम्मा NMG से उठाए जिला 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 कि यहां बहुत सारे तकलीब है हम लोगों उस चेत्र में रहने वालों को कोई सुईदा नहीं मिल रहा एक दूर के लोग हैं यहां पर नेक्षलशत्र गोशित करने के कारण से आप सबी लोग जो हैं दूर अंचल के गाहों में रहने वाले लोग धर करके जर सामने आते भी न और दूसरा एक हमारा ग्यापन था उसमें यह है कि अभी जो केम्प कोल रहे हैं यहां पर जो शुरक्षा बलके नाम से जो तैनात कर रहे हैं हर जगा तीनों जीला में दंतेवारा सुपमा विजापूर उसमें क्या है सासन पर सासन जो है अंदा दून ले जा करके वहां पर क केम्प कोल रहा है केती जमीन में किसी का भी केती जमीन में केम्प कोल रहा है हमारा मांग यह है कि बिना अनुमति का बिना प्रस्ताव का बिना साहमति का इस तरह सोतंत्र आजाज वारत देश में दमनकारी नीती अपना ना यह गलत है हम गाउं के लोग कोई भी बस्तर में अब बक्त चला एक छोटे सी ब्रेक का फ़र नोट हैंगे